नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपना चैनल Quick_Knowledge में। General science video सीरीज का यह चौथा वीडियो है। जैसा कि पिछले तीन वीडियो में हमने सेल को अच्छी तरह समझा और साथ ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी डिस्कस किए। अगर अभी तक आपने उन तीन वीडियो को नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, जरूर देख लें। इस वीडियो में हम plant tissue यानी पादप ऊतक के बारे में जानेंगे। plant tissue से अक्सर एग्जाम में प्रश्न देखने को मिलते हैं। टिश्यूज को समझने के लिए आपको सेल को समझना जरूरी है, इसीलिए आप पिछले सारे वीडियो को जरूर देख लें। सारे वीडियो का Pdf आपको telegram चैनल पर मिल जाएगा। telegram चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप ज्वाइन कर लें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
जैसा कि पिछला वीडियो में हमने देखा था यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म यानी एक कोशिकीय जीव एक कोशिका से बनी होती है। उसके सारे काम जैसे फूड लेना, गैसियस एक्सचेंज करना, एक्सक्रीशन यानी उत्सर्जन सभी एक सेल द्वारा ही होता है। पर मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म में ऐसा नहीं है। इसमें लेबर ऑफ डिवीजन यानी काम का बंटवारा होता है। मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म में इन सभी कार्यों को अलग-अलग ग्रुप ऑफ सेल यानी कोशिकाओं के समूह द्वारा किया जाता है। ये सभी सेल एक समान यानी एक जैसे होते हैं। उस ग्रुप ऑफ सेल को टिश्यू यानी ऊतक कहा जाता है। तो हमने जाना कि टिश्यू यानी ऊतक ग्रुप ऑफ सेल है यानी एक कोशिकाओं का समूह है। यह सिमिलर इन स्ट्रक्चर यानी आकृति में एक समान होता है और किसी पर्टिकुलर फंक्शन को एक साथ संपन्न करते हैं। तो टिश्यू के एग्जाम्पल होंगे blood tissue, muscles tissue, nerve tissue. Plant में देखा जाए तो जाइलम, फ्लोएम ईटीसी इसके एग्जाम्पल होंगे। अब आप समझ गए होंगे कि टिश्यू क्या होता है। अक्सर एग्जाम में इन बेसिक चीज़ों से क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। रिसेंटली एसएससी में आया हुआ क्वेश्चन को देखते हैं। What is the name of a group of similar cells performing a specific function? एक विशेष कार्य करने वाले समान कोशिकाओं के समूह को क्या कहते हैं? जैसा कि अभी हम लोग ने देखा, कोशिकाओं के समूह यानी ग्रुप ऑफ सिमिलर सेल जो कि स्पेसिफिक फंक्शन करते हैं उसको टिश्यू कहते हैं यानी ऊतक। तो इसका आंसर होगा ए टिश्यू। इस वीडियो में हम plant tissue यानी पादप ऊतक के बारे में पढ़ेंगे। plant tissue यानी पादप ऊतक को दो भागों में बांटा जाता है, एक है मेरिस्टेमेटिक टिश्यू और दूसरा है परमानेंट टिश्यू यानी स्थायी ऊतक। जैसा कि हम देखते हैं प्लांट में कुछ निश्चित क्षेत्र यानी स्पेसिफिक रीजन में ग्रोथ होता है, क्योंकि इन भागों में डिवाइडिंग टिश्यू यानी वो टिश्यू जो डिवाइड होकर अपनी संख्या बढ़ाते हैं वही टिश्यू इन भागों में पाए जाते हैं।
उसी डिवाइडिंग टिश्यू यानी विभाजित ऊतक को मेरिस्टेमेटिक टिश्यू यानी विभेदीय ऊतक कहा जाता है। यह तीन प्रकार का होता है, एपिकल, लेटरल या कैम्बियम और इंटरकैलरी। जैसा कि आप स्क्रीन में देख रहे हैं, एपिकल मेरिस्टेमेटिक टिश्यू तना के सबसे ऊपरी भाग यानी टिप में पाया जाता है। इसके कारण स्टेम की लंबाई यानी लेंथ बढ़ती है। यह प्लांट के जड़ यानी रूट में भी पाया जाता है, जिससे कि रूट की लंबाई बढ़ती है। सिंपली बोला जाए तो एपिकल मेरिस्टम लंबाई यानी लेंथ बढ़ाने का काम करता है। दूसरा है लेटरल मेरिस्टम, तना तथा रूट की मोटाई यानी ग्रीथ को बढ़ाता है, यानी मोटाई बढ़ाने का काम लेटरल मेरिस्टेमेटिक टिश्यू का है। तीसरा है इंटरकैलरी, यह नोड यानी ब्रांच के बेस में पाया जाता है तथा पत्तियों के बेस में भी पाया जाता है। यह तो हुई मेरिस्टेमेटिक टिश्यू की जानकारी। दूसरा है permanent tissue. Meristematic tissue divide होते रहता है, पर एक समय आता है जब वह डिवाइड होने की एबिलिटी यानी क्षमता खो देता है और एक परमानेंट शेप साइज लेकर एक विशिष्ट कार्य यानी स्पेसिफिक रोल करने लगता है। इस प्रकार वह परमानेंट टिश्यू यानी अस्थायी ऊतक बन जाता है। परमानेंट टिश्यू दो तरह के होते हैं, एक है सिंपल परमानेंट टिश्यू यानी सरल अस्थायी ऊतक, दूसरा है कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यू यानी जटिल अस्थायी ऊतक। सिंपल परमानेंट टिश्यू एक प्रकार की ही कोशिकाओं से बने होते हैं, जबकि कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यू एक से अधिक प्रकार की कोशिकाओं यानी सेल से बने होते हैं। चलिए एक एक करके इनके टाइप्स को देखते हैं। सबसे पहले देखते हैं सिंपल परमानेंट टिश्यू को। सिंपल परमानेंट टिश्यू का तीन टाइप्स हैं, पेरेन्काइमा, कोलेनकाइमा और स्क्लेरेन्काइमा। पेरेन्काइमा और कोलेनकाइमा लिविंग सेल से बना होता है, जबकि स्क्लेरेन्काइमा डेड सेल यानी मृत कोशिका का बना होता है। पेरेन्काइमा सबसे अधिक पाया जाने वाला सरल अस्थायी ऊतक है। यह जनरली फूड स्टोरेज यानी भोजन संग्रह करता है। यहाँ ध्यान देना है कि कुछ पेरेन्काइमा में क्लोरोफिल पाया जाता है, उसे क्लोरेनकाइमा यानी हरित ऊतक कहते हैं। दूसरा है कोलेनकाइमा, यह फ्लेक्सिबिलिटी यानी लचीलापन प्रदान करता है। आप देखते होंगे कि पेड़ की टहनियाँ, पत्ते लचीले होते हैं, यह कोलेनकाइमा के कारण होता है, यानी यह प्लांट को मैकेनिकल सपोर्ट यानी यांत्रिक सहायता देता है। तीसरा है स्क्लेरेन्काइमा, यह पेड़ को स्ट्रेंथ यानी मजबूती प्रदान करता है।
तथा पौधों को कठोर एवं मजबूत बनाता है। नारियल का जो बाहरी रेशा युक्त छिलका होता है यह स्क्लेरेन्काइमा ऊतक का बना होता है। आगे है परमानेंट टिश्यू का दूसरा टाइप यानी कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यू, जिसे जटिल अस्थायी ऊतक हिंदी में कहते हैं। यह इस चैप्टर का सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक है और सबसे ज़्यादा क्वेश्चन इसी टॉपिक से पूछे जाते हैं। जैसा कि हमने जाना, कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यू एक से अधिक सेलों से मिलकर बनता है। यह दो प्रकार का होता है, पहला है जाइलम और दूसरा है फ्लोएम। इन दोनों को वास्कुलर टिश्यू यानी संवहन ऊतक कहते हैं। पहला है जाइलम। यह ट्रेकियाट, वेसल्स, जाइलम पेरेन्काइमा और जाइलम फाइबर से मिलकर बनी होती है। इसके द्वारा पानी और पानी में घुला खनिज लवण यानी मिनरल्स जड़ से पत्ती तक पहुंचते हैं, यानी transport water and mineral vertically. यह दो प्रकार का होता है। पहला है प्राइमरी जाइलम यानी प्राथमिक जाइलम। सेकेंडरी ग्रोथ यानी द्वितीयक वृद्धि से पहले उपस्थित जाइलम को प्राथमिक जाइलम कहते हैं, जबकि द्वितीयक जाइलम यानी सेकेंडरी जाइलम द्वितीय वृद्धि के बाद बनने वाले जाइलम को द्वितीयक जाइलम कहते हैं। प्राथमिक जाइलम दो प्रकार के होते हैं, एक प्रोटोजाइलम और दूसरा है मेटाजाइलम। सबसे पहले बनने वाले जाइलम को प्रोटोजाइलम कहते हैं, यानी the first form primary xylem element are called protoxylem. दूसरा है मेटाजाइलम। बाद में बनने वाले जाइलम यानी second form primary xylem element are called metaxylem. यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि प्लांट का एज डिटर्मिनेशन यानी आयु की गणना जाइलम टिश्यू के एनुअल रिंग को गिनकर की जाती है। इसको डेंड्रोक्रोनोलॉजी कहा जाता है। दूसरा है फ्लोएम। यह पांच प्रकार के सेल्स यानी कोशिकाओं से मिलकर बना होता है। Sieve cells, sieve tubes, companion cells, phloem fibres और फ्लोएम पेरेन्काइमा। यहाँ आपको ध्यान देना है कि फ्लोएम फाइबर को छोड़कर सभी लिविंग सेल के बने होते हैं, यानी फ्लोएम फाइबर डेड सेल का बना होता है। सीव ट्यूब्स यानी चालनी नालिका छिद्रित भित्ति वाली तथा नालिकार कोशिका होती है। फ्लोएम पत्तियों से भोजन को पौधों के विभिन्न भागों तक पहुंचाता है।
यह बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान में रखना है इसको। Phloem transport food from leaves to other part of the plant. इस वीडियो का आखिरी टॉपिक है एपिडर्मिस। यह प्लांट का सबसे बाहरी सतह मतलब आउटरमोस्ट लेयर होता है। यह सिंगल लेयर होता है। प्लांट्स की पूरी सतह एपिडर्मिस से ढकी रहती है। इसके बाहरी सतह पर मोम जैसी जल प्रतिरोधी परत बनती है, जो जल को लॉस होने से बचाती है। पत्तों की एपिडर्मिस में छोटे-छोटे छिद्र यानी स्मॉल पोर्स होते हैं, इसको स्टोमेटा कहते हैं। स्टोमेटा गार्ड सेल यानी रक्षी कोशिका से घिरा रहता है। इसका काम है गैसियस एक्सचेंज यानी गैस का आदान प्रदान करना। जैसा कि हम जानते हैं फोटोसिंथेसिस के दौरान CO2 एब्जॉर्ब होता है और O2 रिलीज होता है, तो यह स्टोमेटा के द्वारा ही किया जाता है। दूसरा काम है ट्रांसपिरेशन यानी loss of water in the form of water vapour. जड़ों के एपिडर्मिस वाटर एब्जॉर्प्शन का कार्य करते हैं। जैसे जैसे पेड़ बूढ़ा होता है बाहरी एपिडर्मिस में चेंजेस आता है और यह कुर्क यानी पेड़ का छाला बन जाता है। इसकी भित्ति पर सुबरिन नामक पदार्थ पाया जाता है। ये था plant tissue के बारे में। चलिए आज के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। पहला क्वेश्चन है, which tissue transport food to various parts of a plant. कौन सा ऊतक भोजन को पौधों के विभिन्न भागों में पहुंचाता है? जैसा कि हम लोग ने डिस्कस किया था, फ्लोएम लीफ से फूड को विभिन्न पार्टों में पहुंचाता है, प्लांट के विभिन्न पार्टों में पहुंचाता है, तो इसका आंसर होगा फ्लोएम। यह बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और एग्जाम में अक्सर और बार-बार पूछा जाता है, इसीलिए इसको आपको ध्यान में रखना है। Xylem helps in transpiration of which of the following. Xylem निम्नलिखित में से किसके परिवहन में सहायता करता है? तो इसका आंसर होगा बी, वाटर सोल्यूबल्स यानी पानी घुलनशील। जैसा कि हम लोग ने डिस्कस किया था, जाइलम पानी और पानी में घुलन मतलब घुला हुआ मिनरल को वर्टिकली लीफ तक पहुंचाता है। यह दोनों क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है और हमेशा आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है, the first form primary xylem elements are called. सबसे पहले बनने वाले प्राथमिक जाइलम तत्व को कहते हैं। इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। अगले वीडियो में हम इसका आंसर डिस्कस करेंगे।
ये था हमारा साइंस वीडियो सीरीज का चौथा वीडियो। अगर आपको अगला वीडियो का notification पाना है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि अगला वीडियो का notification आपको मिल जाए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.